Hello and welcome guys. Guys कहा जाता है कि दिल्ली वाले खाने के बड़े शौकीन होते हैं और वो आधी रात को भी खाने के लिए निकल जाते हैं। वैसे भी अच्छा और स्वादिष्ट खाना किसे पसंद नहीं होता और स्वादिष्ट खाने के मामले में दिल्ली जैसी कोई जगह नहीं है, जहां एक तरफ पुरानी दिल्ली के कुछ फूड कॉर्नर अपने जायकों के लिए आज पूरी दुनिया भर में मशहूर हैं, वहीं इसके आसपास भी बहुत सी ऐसी जगहें हैं जहां कई साल से बनने वाले फेमस डिशेज आज भी मिल जाते हैं। यहाँ सभी खाने अलग तरीके से बनाए जाते हैं, जिसे एक बार खाकर लोग इनका स्वाद नहीं भूलते। अलग अलग बेहतरीन खानों की वजह से दिल्ली शुरू से ही दूसरे राज्यों और दूसरे देशों के लोगों को आकर्षित करता रहा है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको दिल्ली के कुछ ऐसे ही फेमस जगहों के बारे में बताने वाला हूं, जहां मिलने वाली चीजें काफी ज्यादा मशहूर हैं और जिसे एक बार खाने के बाद आप उसका स्वाद कभी नहीं भूल पाएंगे। आज मैं आपको दिल्ली के कुछ ऐसे फेमस जगहों के बारे में बताने वाला हूं, जहां लजीज खाने की वजह से दूर दूर से लोग आते हैं। हेलो गाइस, मैं हूं AARAN और मेरे चैनल mysterious_world में आपका स्वागत है। हमारी इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पे है kallu nihari wala. गाइस, नॉनवेज के शौकीन लोगों के लिए यह जगह किसी स्वर्ग से कम नहीं है। यहाँ पर बकरे का मीट बनाया जाता है, जिसे निहारी भी कहते हैं। यह शॉप kallu nihari wala के नाम से पूरे दिल्ली में मशहूर है और इसकी दुकान जामा मस्जिद के पास मौजूद है। इसकी दुकान पे सुबह छह बजे से लेकर शाम के साढ़े सात बजे तक हद से ज्यादा ग्राहकों की भीड़ रहती है। और kallu nihari wala का निहारी इस कदर मशहूर है कि सिर्फ दिल्ली ही नहीं बल्कि दिल्ली के आसपास के जगहों से भी लोग इसकी निहारी खाने के लिए आते हैं। और kallu nihari wala के यहाँ दो आदमियों के खाने का खर्च मात्र ढाई सौ से तीन सौ रुपया तक है। giani di hatti दिल्ली के फतेहपुर मस्जिद से महज 50 मीटर की दूरी पर एक मशहूर मिठाई की दुकान है। इस मिठाई की दुकान को giani di hatti के नाम से जाना जाता है। यह दुकान अपने स्वादिष्ट मिठाइयों के अलावा रबड़ी और फालूदा के लिए काफी ज्यादा मशहूर है और इसके जैसा जायका पूरी दिल्ली में शायद ही आपको कहीं मिलेगा। गर्मियों के मौसम में यहाँ ठंडी फालूदा खाने के लिए ग्राहकों की भीड़ लगी रहती है और इसके अलावा इस दुकान का गाजर और दाल का हलवा भी काफी ज्यादा मशहूर है। kuremal mohanlal kulfiwale दिल्ली के चावड़ी बाजार के मेट्रो स्टेशन के पास कुल्फी की एक छोटी सी दुकान दिखाई देगी। यह दुकान है kuremal mohanlal kulfiwale की। यहाँ पर आपको हर प्रकार की कुल्फियाँ मिल जाएगी, लेकिन यहाँ मिलने वाली स्टफ्ड मैंगो कुल्फी की बात ही अलग है और इस कुल्फी की कीमत दो सौ रूपए है। यह दुकान सुबह नौ बजे से लेकर रात के साढ़े दस बजे तक खुली रहती है और यकीन मानिए इस दुकान में मिलने वाली कुल्फी जैसा स्वाद आपको पूरे दिल्ली में कहीं नहीं मिलेगा। पराठे वाली गली, अगर आप दिल्ली गए हैं और आपने दिल्ली के पराठे वाली गली में पराठे नहीं खाए तो आपके दिल्ली जाने का कोई मतलब नहीं हुआ। पुरानी दिल्ली की तंग गलियों में पराठे वाली गली काफी सालों से मौजूद है। इस गली में कई दुकानें ऐसी हैं जो अठारह सौ बहत्तर से मौजूद हैं और इस गली में मौजूद ज्यादातर दुकानों में आपको हर तरह के पराठे मिल जाएंगे जिनका स्वाद बहुत ही लाजवाब होता है। यहाँ पराठे के साथ आपको दही, अचार और मक्खन भी सर्व किया जाता है। नटराज के dahi bhalle, पराठे वाली गली के ठीक पीछे ही नटराज के dahi bhalle वाले की दुकान है। यहाँ के dahi bhalle बहुत ही फेमस हैं। यहाँ पर लोगों के खाने के लिए सुबह से ही लाइन लगी रहती है और लोग अपनी बारी का इंतजार करते हैं। यह दुकान हफ्ते के सातों दिन खुले रहती है और हफ्ते के सातों दिन यहाँ हद से ज्यादा भीड़ रहती है। daulat ki chaat, भले यह नाम आपको थोड़ा अजीब लगे, लेकिन दिल्ली के सभी लजीज जायकों में daulat ki chaat भी बहुत ज्यादा मशहूर है। लोग काफी दूर दूर से यहाँ चाट खाने आते हैं। इस चाट की दुकान को चलाने वाले लोगों को यहाँ की चाट मसाले को तैयार करने के लिए रात भर मेहनत करनी पड़ती है और इसी वजह से daulat ki chaat का स्वाद लाजवाब होता है। आप जब कभी भी दिल्ली जाएं तो यह चाट जरूर खाएं और चाट खाने के बाद आपको भी यकीन हो जाएगा कि यकीनन इससे अच्छी चाट आपने कभी नहीं खाई। वेद प्रकाश नींबू पानी वाला। वेद प्रकाश की दुकान चांदनी चौक के मेट्रो स्टेशन के पास बने टाउन हॉल में है और यहाँ का फेमस नींबू पानी पीकर लोगों की सारी थकावट दूर हो जाती है। गर्मियों के सीजन में इस दुकान में बहुत ज्यादा भीड़ लगी रहती है और अगर आपको नींबू पानी पीना पसंद है तो आपको इस दुकान पर एक बार जरूर जाना चाहिए। karim hotel, मुगलों के वक्त से मशहूर इस होटल में नॉनवेज और वेजिटेरियन दोनों ही तरह का खाना मिलता है और इसकी दुकान लाल किले के पास है। और karim hotel की सबसे मशहूर जायकों में से kebab, mutton korma, chicken Mughlai, brain curry और चिकन जहांगीरी है, जिसे खाने के लिए ग्राहकों की बहुत ज्यादा भीड़ लगी रहती है और नॉनवेज खाने वालों के लिए इससे अच्छा रेस्टोरेंट दिल्ली में आपको कहीं नहीं मिलेगा। लोटन कुलचे वाला, दिल्ली की मशहूर lotan ke chole kulche की दो ब्रांच हैं। इनकी एक दुकान दरियागंज में और दूसरी दुकान चौड़ी बाजार में है। यहाँ कुलचे के साथ मिलने वाले छोले की सब्जी में खट्टा और मिर्च दोनों का बराबर का स्वाद मिलता है और यही इस दुकान की सबसे बड़ी खासियत है और इसी वजह से इसके दुकान में हर वक्त भीड़ लगी रहती है। लोटन कुलचे वाली की दुकान सुबह साढ़े सात बजे से लेकर रात के दस बजे तक खुली रहती है और दुकान खुलने से पहले ही इसके दुकान में ग्राहकों की भीड़ जमा हो जाती है। आसाराम फूड, अगर आप वेजिटेरियन हैं और आपको वेज खाना खाना है तो आपके लिए आसाराम फूड की दुकान सबसे बढ़िया विकल्प है। यहाँ आपको पराठे के साथ अलग-अलग प्रकार की सब्जी और दाल मिल जाती है, जिसका स्वाद लाजवाब होता है। इसके अलावा यहाँ आपको वेज से रिलेटेड हर तरह का खाना खाने को मिल जाएगा। आसाराम फूड वाले की दुकान टाउन हॉल के पीछे कोटक महिंद्रा बैंक के पास है। सो गाइज, यह थी दिल्ली की कुछ मशहूर street food जो अपने लाजवाब जायके के लिए पूरी दिल्ली के साथ साथ दिल्ली के आसपास वाली जगहों में भी काफी ज्यादा मशहूर हैं। और अगर आप दिल्ली किसी काम से या घूमने के लिए जा रहे हैं तो आप इन जगहों पे जरूर जाएं और इनके बने हुए खाने का स्वाद जरूर लें। उम्मीद करता हूं कि मेरी यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। गाइज, अगर मेरी यह वीडियो आपको पसंद आई तो मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। And thanks for watching this video.